जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Chunnu GK centre पर। मैं राकेश कुमार राय उर्फ चुन्ना आपके लिए लेकर आया हूं Jharkhand Gk Practice Set। जो आपका ये जो बुक है ये उड़ान पब्लिकेशन का झारखंड वस्तुनिष्ठ बुक है, जो झारखंड सार संग्रह के समांतर है। इसमें बहुत सारे प्रश्नों को दिया गया है। तो चलिए चैप्टर टू में आपको पढ़ा रहा हूँ। चैप्टर वन मैंने पहले ही अपलोड कर दिया, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप देख लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। टॉपिक है झारखंड के राजकीय प्रतीक। पहला सवाल आप देख सकते हैं, झारखंड राज्य का राजकीय वृक्ष कौन सा है? ठीक है, झारखंड राज्य का राजकीय वृक्ष कौन सा है? झारखंड राज्य का राजकीय वृक्ष कौन सा है ये आपको बताना है। देखिए झारखंड राज्य का राजकीय वृक्ष जो है ये कौन सा हो जाएगा आपका, तो ऑप्शन है महुआ, साल, पीपल, सागौन। तो आंसर हो जाएगा साल। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं। नेक्स्ट है झारखंड राज्य का राजकीय पुष्प कौन सा है? कमल, पलाश, चमेली, गुलाब। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा पलाश। ठीक है, झारखंड राज्य का राजकीय पशु कौन है? आपका ऑप्शन है हाथी, बाघ, तेंदुआ, शेर। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा, कमेंट कीजिएगा। हाथी हो जाएगा। चलिए झारखंड राज्य का राजकीय पक्षी कौन है? आपका ऑप्शन है कबूतर, मोर, गोरैया, कोयल। तो देखिए राजकीय पक्षी जो है झारखंड का वो कौन सा है? वो है आपका कोयल। ठीक है, मैंने एक वीडियो झारखंड सार संग्रह बुक से बनाया है जो आपको शाम को सात बजे मिल जाएगा। ठीक है, जो पूरा आपका झारखंड के राज्य के प्रतीक और झारखंड जनगणना दो हज़ार ग्यारह पर आधारित है। निम्न को सुमेलित करना है। ठीक है, अगला सवाल है कि निम्न को सुमेलित कीजिए। इधर राजकीय प्रतीक दिया है, इधर वैज्ञानिक नाम दिया है। ठीक है, तो इसमें आपको सुमेलित करना है। तो इसमें सुमेलित करना है, ऑप्शन दिया हुआ है, इस तरह का ऑप्शन दिया हुआ है, आप देख सकते हैं इस तरह का ऑप्शन दिया हुआ है। ठीक है, तो इसको चलिए सुमेलित करते हैं। राजकीय प्रतीक और वैज्ञानिक नाम दिया। वृक्ष जो है, वृक्ष का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सोरिया रोबस्टा। फूल का पुष्प का हो जाएगा ब्यूटिया मोनोस्पर्मा, पशु का हो जाएगा एलिपस मैक्सिमस और पक्षी का हो जाएगा एडीनियम्स। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। और इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, इसमें सीधा सीधा दिया था। चलिए झारखंड राज्य के नए राज्य चिन्ह का अनावरण किस तिथि को किया गया? तो देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा चौदह अगस्त जो दो हज़ार बीस को। ठीक है, और प्रभावी हो गया पंद्रह अगस्त दो हज़ार बीस को, इसको याद रखिएगा। चलिए झारखंड राज्य का नया राज्य चिन्ह किस तिथि से प्रभावी हो गया? झारखंड राज्य का नया राज्य चिन्ह किस तिथि से प्रभावी हो गया? अभी देखिए क्वेश्चन में पूछा गया, मैंने आपको बताया, तो हो जाएगा पंद्रह नवंबर दो हज़ार बीस को। चलिए आगे बढ़ते हैं।
झारखंड राज्य के नए राज्य चिन्ह का विन्यास कौन सा है? तो चतुर्भुजाकार, वर्गाकार या आयताकार या वृत्ताकार। देखिए इसका जो विन्यास है वो वृत्ताकार है, ठीक है, याद रखिएगा। झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह के वृत्ताकार खंड में किस रंग का प्रयोग किया गया है? तो देखिए इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन, झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह के वृत्ताखंड में किस रंग का प्रयोग किया गया? तो ये हो जाएगा हरा रंग का। किस रंग का प्रयोग किया गया? तो हरा रंग का। चलिए आगे बढ़ते हैं। झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह के वृत्ताकार खंड में प्रयुक्त हरा रंग दर्शाता है, क्या दर्शाता है? तो झारखंड की हरियाली व वन संपदा को। चलिए झारखंड राज्य के नए राज्य चिन्ह में कितने हाथियों को दर्शाया गया है? तो झारखंड राज्य के नए राज्य चिन्ह में चौबीस हाथियों को दर्शाया गया है। झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह में दर्शाया गया हाथी प्रतीक है, किसका प्रतीक है? तो प्रचुर प्राकृतिक संसाधन एवं समृद्धि का और राज्य के ऐश्वर्य का, यानी ये दोनों हो जाएगा तो ऑप्शन सी हो जाएगा उपयुक्त दोनों का, ठीक है। झारखंड राज्य के नए राज्य चिन्ह में कितने पलाश फूल को दर्शाया गया है? देखिए पलाश फूल को कितना दर्शाया गया तो ये हो जाएगा आपका चौबीस, ठीक है, चौबीस हाथी चौबीस पलाश फूल। चलिए झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह में दर्शाया गया पलाश का फूल इनमें से किसका प्रतीक है? तो पलाश का फूल किसका प्रतीक है? तो राज्य के अप्रतिम सौंदर्य का। झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह में इनमें से किस चित्रकारी को दर्शाया गया है? तो ये जो चित्रकारी दर्शाया है ये दर्शा रहा है सोरा चित्रकारी को। झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह में सोरा चित्रकारी को कितने नर्तकों को दिखाया गया है? तो सोरा चित्रकारी के कितने नर्तकों को दिखाया गया तो हो जाएगा अड़तालीस नर्तकों को। राज झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह में प्रदर्शित सोरा चित्रकारी इनमें से किसे प्रतिबिंबित करता है? तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, जनजाति की जनजातियों की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत को। चलिए झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह में प्रदर्शित सोरा चित्रकारी का संबंध मुख्यतः किस राज्य से है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उड़ीसा राज्य से। झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह में प्रयुक्त सोरा चित्रकारी इनमें से किस अन्य चित्रकारी के ही समान है? तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, बारली चित्रकारी। चलिए आगे बढ़ते हैं। झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह के अंतिम चक्र में कितने सफेद वृत्त को दर्शाया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, साठ सफेद वृत्त। झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह के केंद्रीय भाग में इनमें से क्या दिखाया गया है? तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, अशोक स्तंभ को।
झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह के केंद्रीय भाग में दर्शित अशोक स्तंभ इनमें से किसे रेखांकित करता है? तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका उपरोक्त सभी हो जाएगा, यानी हम संस्कार सहकारी संघवाद, सहकारी संघवाद में झारखंड की सहभागिता, सहकारी संघवाद में झारखंड की अद्वितीय भूमिका, उपयुक्त सभी। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट जरूर कीजिएगा।